जय साई राम, नमस्कार। मैं Brij mohan suri स्वागत करता हूं आपका अपने इस चैनल में। आज हम बात करेंगे कि कौन सा ऐसा वक्त होता है जब घर में आटा नहीं लाना चाहिए और कौन सा ऐसा वक्त होता है जब घर में आटा लाना चाहिए। पहले मैं आपको बता दूं कि ये वहम नहीं होते हैं, ये पॉजिटिव और नेगेटिव वाइब्रेशन का एक क्रम होता है जिसे हम वाइब्रेशन यानी ऊर्जा, एनर्जी लेवल कहते हैं। यदि आप सूर्य डूबने के बाद घर में आटा लाते हैं तो एनर्जी लेवल कम होता है, जिस कारण नेगेटिव एनर्जी आटे के साथ आपके निवास पर प्रवेश करती है और खाने वालों को नेगेटिव एनर्जी साथ साथ मिलती है। परंतु यदि कहीं आप आटा सूर्य डूबने से पहले लेकर आते हैं तो आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। और संडे को आटा नहीं खरीदना चाहिए। सिर्फ संडे एक ऐसा दिन होता है जिस दिन आपको आटा नहीं खरीदना चाहिए, बाकी किसी भी दिन आप आटा खरीद सकते हैं। यही हाल गेहूं का है। यदि आप गेहूं लेते हैं तो सूर्य डूबने के बाद कभी भी गेहूं मत खरीदें या अपने निवास पर मत लेकर आएं, क्योंकि नेगेटिव एनर्जी साथ ही आती है। यदि आप नेगेटिव एनर्जी से बचना चाहते हैं तो आपको चाहिए कि आप आटा सूर्य डूबने से पहले लाएं और दिन में लाएं, यानी यदि आप एक बजे से पहले लेकर आएं तो बहुत ही अच्छा रहता है, क्योंकि पॉजिटिव एनर्जी उसके साथ साथ आती है। और आटा जो है वो सर पर उठाकर नहीं लाना चाहिए, यानी सिर के ऊपर रखकर नहीं लाना चाहिए, या तो गोद में उठाइए या फिर किसी वस्तु पर रखकर ला सकते हैं। और जब पेटी में आटा डाला जाए तो मैं पहले वीडियो में बता चुका हूं कि पांच पत्ते तुलसी के डाल दें तो पॉजिटिव एनर्जी और अधिक मिल जाती है। तो अब आप समझ चुके होंगे कि जब भी घर में आटा लाना है, आप जब भी आटा लेकर आए सूर्य डूबने से पहले पहले लेकर आए। जय साई राम, नमस्कार। इस वीडियो को यानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आने वाले समय में मेरे बहुत सारे वीडियो आपको मिलते रहेंगे और हमारा रिश्ता बना रहेगा। यदि आप मुझसे कोई सवाल करना चाहते हैं, अपना जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं, कोई समस्या का निवारण चाहते हैं, तो मेरे स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। कृपया व्हाट्सएप लिख कर करें, कॉल मत करें, कृपया कॉल ना करें, व्हाट्सएप करें। चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर आंसर आपको जरूर मिलेगा, मैं आपको जवाब जरूर दूंगा। अब इजाजत दीजिए, नमस्कार, जय साई राम, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।